KANPUR पुलिस की बड़ी लापरवाही, योगी के अधिकारी ने कर दिया इलाज, माफी मांगने लगे पुलिसकर्मी, योगी के एक्शन से मची अफरा तफरी। नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। यूपी में जब से योगी आदित्यनाथ ने सीएम की कुर्सी संभाली है, तभी से UP POLICE को असीमित ताकतें दी गई हैं, जिसका फायदा साफ तौर पर यूपी की जनता को मिला है। लेकिन कहते हैं ना, किसी के पास असीमित ताकत उसे तानाशाह बना देती है, और ऐसा ही कुछ अब UP POLICE के साथ देखने को मिल रहा है। लेकिन ये भूल जाते हैं कि यूपी में बाबा की सरकार है और CM YOGI पूरे सिस्टम की लगाम अपने हाथ में रखते हैं, ताकि पुलिसकर्मियों को समय-समय पर सबक सिखाया जा सके। हाल ही में PRV पुलिसकर्मियों ने ऐसी हरकत की है जिसे जानकर आपका भी खून खौल उठेगा, और वो इसलिए क्योंकि जनता के पैसे से सैलरी पाने वाले पुलिस जब आपको ही सड़क पर अकेला मरने के लिए लावारिस छोड़ जाए, और वो भी उस वक्त जब आपको उनकी जरूरत हो, ऐसे में आप भी गुस्से से तिलमिला उठेंगे। हाल ही में UP POLICE से जुड़ी दो ऐसी घटनाएं सामने आई जिसमें पुलिस ने लापरवाही की सारी हदें पार कर दी और इंसानियत को शर्मसार किया। पहली घटना KANPUR से जुड़ी है, जहां PRV पुलिसकर्मियों की मनमानी और लापरवाही का सनसनीखेज मामला सामने आया है। दो दिन पहले DUTY का समय पूरा होने पर PRV में तैनात पुलिसकर्मी गाड़ी को लावारिस हालत में छोड़कर चले गए, बावजूद इसके कि पुलिस रिस्पांस व्हीकल में कई जरूरी उपकरण लगे हुए थे। जब एसपी की अचानक इस पर नजर पड़ी तो उन्होंने इसके जांच के आदेश दिए और दोषी पाए जाने पर तीन पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया। बीते दिन ज्वाइंट सीपी हरीश मोती झील मेट्रो स्टेशन के पास से गुजर रहे थे। उन्होंने मेट्रो स्टेशन के नीचे खाली और लावारिस हालत में PRV गाड़ी खड़ी देखी। उन्हें कुछ शक हुआ तो उन्होंने अपनी गाड़ी को रुकवा दी। हरीश चंद्र लावारिस खड़ी PRV के पास पहुंच गए और गाड़ी के नंबर के आधार पर जानकारी जुटाने लगे। जब सच्चाई उनके सामने आई तो वो हैरान रह गए। PRV में चालक नवरत्न सिंह, दो सिपाही चंद्रशेखर और विदेशी मिश्रा PRV पर थे और ये तीनों DUTY का समय समाप्त होने पर दूसरी टीम के आने का इंतजार किए बिना चले गए। PRV वाहन लावारिस की तरह खड़ी रही। इस लापरवाही के चलते अपर आयुक्त ने तीनों पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया है। इसके साथ ही देर से आने वाली पुलिस टीम को भी जांच के लिए बुलाया गया है। हैरानी की बात यह है कि इस दौरान PRV के पास कई जरूरी फोन कॉल्स आए, लेकिन उसे रिस्पॉन्स करने के लिए कोई भी पुलिसकर्मी मौके पर मौजूद नहीं था। ऐसे में अगर कोई बड़ी अनहोनी होती तो इसका जवाबदेह कौन होता।
जानकारी के लिए बता दें कि पीआरबी से जुड़ी यह दूसरी लापरवाही का मामला है। एक और ऐसा ही मामला मसवानपुर से सामने आया था, जहां पीआरबी 431 बुधवार रात सड़क पर बेहोश पड़ी महिला को उसी हालत में छोड़कर आगे बढ़ गई। एक शख्स ने पीआरबी से मदद की गुहार लगाई तो पुलिस कर्मियों ने उसे धमका दिया, जिसके बाद इसकी शिकायत मिलने पर मौजूदा पुलिस कर्मियों पर जरूरी कार्रवाई की गई। मालूम हो कि CM YOGI ने लगातार पुलिस पर लगाम लगाने का काम किया है ताकि वे अपनी सीमाओं को ना भूलें। इसके लिए तबादले और जरूरी दिशा निर्देश अक्सर डीजीपी के द्वारा जारी किए जाते हैं। इसे समझने के लिए आप मेरठ जनपद से जुड़ी एसएसपी डॉक्टर विपिन टांडा के एक्शन को देख सकते हैं, जहां एसएसपी डॉक्टर विपिन टांडा ने बुधवार की शाम अपना कार्यभार संभाला और चार्ज संभालते ही उन्होंने चाटुकारों को विनम्रता के लहजे में कड़ा संदेश दिया है। एसएसपी ने गुरुवार की सुबह अपने ऑफिस पर एक नोटिस चिपकाया है, जिसमें लिखा है, काम से आए गुलदस्ता ना लाएं। एसएसपी ने अपने नए फरमान से सोशल मीडिया पर अधिकारियों के साथ फोटो खिंचवाकर उनसे अपनी नजदीकी दिखाने वाले लोगों पर जमकर बरसे हैं। मेरठ पहुंचे एसएसपी ने एसपी सिटी सहित अन्य सभी पुलिस अफसरों से मुलाकात की। जानकारी के लिए बता दें कि एसएसपी विपिन टांडा ने बुधवार की रात सर्किट हाउस पहुंचकर चार्ज ग्रहण किया। इसके बाद गुरुवार की सुबह एसएसपी के ऑफिस के गेट पर यह पोस्टर चिपकाया, जिसमें एसएसपी द्वारा संदेश दिया गया था कि आप काम से आएं, जिसके लिए आपका आभार है, आपकी संवेदनाएं भी पर्याप्त हैं, कृपया गुलदस्ता आदि लेकर ना आए। इस नोटिस को देखने के बाद ही एसएसपी ऑफिस में उनसे मिलने आए लोगों में कानाफूसी शुरू हो गई। आमतौर पर देखा गया है कि किसी अधिकारी के चार्ज लेने के बाद अक्सर कुछ लोग गुलदस्ता लेकर अधिकारी से मिलने आते हैं। बाद में इन फोटो को सोशल मीडिया पर वायरल करके अधिकारी और अपने बीच अच्छे संबंध होने का भ्रम फैलाकर लोगों के आगे रौब जमाते हैं। फिलहाल नए एसएसपी के नोटिस ने कई लोगों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। इस छोटे से नोटिस से उन्होंने सीधे यह संदेश देने का भी प्रयास किया है कि चाटुकारों और यस मैन उनके दफ्तर में कोई स्थान नहीं है। जानकारी के लिए बता दें कि मेरठ के पूर्व एसएसपी रोहित सिंह साजवान को अब सहारनपुर का एसएसपी बनाया गया है, तो वहीं 2012 बैच के आईपीएस अधिकारी विपिन टांडा को अब मेरठ का कार्यभार दिया गया है। टांडा मूल रूप से जोधपुर के राजस्थान के रहने वाले हैं। वह मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर और पूर्व मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री सतपाल सिंह के दामाद भी हैं। मालूम हो कि CM YOGI कई मौकों पर यह साफ कर चुके हैं कि आम जनता के ऊपर पुलिस की मनमानी नहीं चलेगी। हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 2021 और 2022 बैच के भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारियों को नसीहत दी है कि वह बिना किसी भेदभाव के जनहित में काम करे। उन्होंने कहा कि पुलिस आयुक्तों और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षकों के साथ इन्हें कम से कम तीन माह तैनात किया जाए, जिससे यह अधिकारी जनता और विभाग के साथ कैसे तालमेल बनाकर काम करना है इसकी शिक्षा ग्रहण कर सके। मुख्यमंत्री ने अपने आवास पर परिवीक्षाधीन पुलिस अधिकारियों के साथ भेंट के दौरान कहा कि उन्हें थाने की कार्य पद्धति, सर्किल से समन्वय और पुलिस लाइन की कार्य पद्धति की जानकारी अनिवार्य रूप से दी जानी चाहिए। विकास के लिए मजबूत सुरक्षा एवं कानून व्यवस्था आवश्यक है। उत्तर प्रदेश देश में कानून व्यवस्था के मामले में सर्वोत्तम स्थान बना चुका है। इसके चलते उत्तर प्रदेश में देश और दुनिया से निवेश आ रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि जनता से संवाद स्थापित करने की क्षमता अधिकारियों को सफल बनाती है। संवाद से बड़ी से बड़ी चुनौतियों का सामना किया जा सकता है। जनता के साथ पुलिस का सरल व्यवहार सबसे महत्वपूर्ण है। नए अधिकारी 30 से 35 साल नौकरी करेंगे। नौकरी के 5 से 10 वर्ष महत्वपूर्ण होंगे, इसलिए अपनी सत्यनिष्ठा हर हाल में बनाए रखनी होगी। पुलिस की वर्दी पहनने के बाद संविधान के प्रति अपनी जिम्मेदारी और पीड़ित लोगों के साथ न्याय करना होगा। उन्होंने आगे कहा कि साइबर अपराध और अवैध ड्रोन परिचालन चुनौती के रूप में सामने आए हैं। पुलिस अधिकारी तकनीक के इस्तेमाल को बेहतर तरीके से सीखे तथा साइबर अपराधों पर भी नजर रखे। हमें समय के अनुरूप चलना होगा तथा सीखने के नए तरीकों को विकसित करना होगा। इस अवसर पर प्रमुख सचिव, मुख्यमंत्री, गृह एवं सूचना संजय प्रसाद, पुलिस महानिदेशक विजय कुमार, डीजी कानून व्यवस्था प्रशांत कुमार सहित पुलिस के अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी उपस्थित थे। मालूम हो कि CM YOGI अक्सर अधिकारियों को नसीहत देते हुए नजर आते हैं। बीते साल भी कानून व्यवस्था को लेकर सजग मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पुलिस को एक बड़ी नसीहत दी थी। उन्होंने बागपत में एक कार्यक्रम में कहा था कि पुलिस के हूटर का ही इतना खौफ होना चाहिए जिसे सुन अपराधी कांप जाए। उन्होंने कहा था कि यूपी में अपराध और अपराधियों के लिए कोई जगह नहीं। रविवार को योगी आदित्यनाथ बागपत में कानून व्यवस्था और विकास कार्यों की समीक्षा कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अपराधियों को किसी भी हालत में बख्शा नहीं जाना चाहिए। हमने पहले दिन से ही यूपी में अपराधियों के सकूल नाश का संकल्प लिया था और उसे पूरा कर रहे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।